आज आप लोग बताते हैं शिल्पी राज का दूध और पानी का सच्चाई। दोस्तों, मीना मानवी और जितने भी महिला विकास मंच के लेडीज वहाँ पे बैठी थी शिल्पी राज के बगल में, सबसे तो पहले बता देते हैं, नाटक करना चाहिए लेकिन इतना ही नाटक ना करना चाहिए जिससे पब्लिक को आंख में अंधा समझकर पब्लिक के आंख में धूरा झोंक देना, ठीक है। और आप सब बता दें, शिल्पी राज साफ साफ कह रही थी कि हम विवेक पटेल के साथ ऐसा कोई रिलेशनशिप में नहीं रहे थे, ना ही उनसे शादी हुआ था। वो जितना ही फोटो है वो सब नकली फोटो है, वो फेक फोटो है। तो एक बात आपको बता दें, जिस समय शिल्पी राज कुछ नहीं थी उस समय उन्होंने एक लाख रुपया खर्चा किया, यहाँ तक अपना दुकान बेचकर पैसा शिल्पी राज के पीछे लगा दिया। उस समय शिल्पी राज का क्या हैसियत था कि उनके साथ मॉडल के रूप में फोटो खिंचवाने के लिए लोग बेड पे सो जाएंगे, छाती पर सो जाएंगे। शिल्पी राज इतना गिर गई थी, उनके ऊपर कोई मॉडल तो थी नहीं कि डांस करने वाली लड़की है तो चलो उसके साथ सेल्फी ले लेते हैं, सीना पर सट के सूत जाते हैं। तो रिलेशनशिप में नहीं थी, मानते हैं शादी नहीं हुआ था, तो ये सब फोटो आया कहाँ से? और तुमको इतना दिन से कोई बदनाम कर रहा था, तुम तो अपना मानहानि केस भी कर सकती थी शिल्पी। हाँ, महिला विकास महिला विकास के जितने भी वहाँ पे लेडीज थी वो लोग बहुत मुस्कुरा रहे थे। आजकल आप लोगों को बता दें, आजकल लोग उन्हीं लोगों को सपोर्ट करते हैं जिनके पास पैसा है, आज सच्चाई के कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है। हाँ, विवेक पटेल से लोग प्रूफ मांग रहा था कि तुम्हारे पास क्या प्रूफ है कि शादी हुआ है। शिल्पी को शिल्पी को पता नहीं है रिलेशनशिप में रही है, शादी की है, मलदीन में शादी की है, उसको पता नहीं है कि क्या चीज़ का प्रूफ दे मांग रही है। उसको साफ साफ यही कहना चाहिए कि मुझे विजय चौहान से शादी करना है, विजय चौहान के साथ रहना है, भैया है, सैया है, सब कुछ वही है। तो साफ साफ तो ये बोलना चाहिए। ये तो ज़रूरी नहीं है कि हाँ विवेक पटेल के साथ कुछ नहीं, मेरे साथ जो रहेगा वो तो फोटो लेगा ही। तुम इतना अपने आप को घमंड मत करो। तुम्हारे जो जो सूत सुर है, जो तुम सोच रही हो कि पब्लिक मुझे इतना ज़्यादा प्यार करती है, तुम्हें इतना घमंड नहीं करना चाहिए कि तुम्हारा हैसियत जो है ना वो कुछ नहीं है। आज जिस लड़के को तुम बर्बाद कर रही हो, एक दिन तुमको उसने आबाद किया है और आज उसको तुम बर्बाद कर रहे हो। तुमको तुम्हारा औकात क्या है वो तुमको बहुत जल्द पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, महिला विकास मंच के बारे में एक बात कहना चाहेंगे। महिला विकास मंच के जितने भी टीम लोग जहाँ भी गए हैं वहाँ पर मैटर सही से सॉल्व नहीं हुआ है। हम देखे हैं अक्सर वैसे वैसे कांड वाले और मामला बढ़ जाता है और पता चलता है कि ऐसे होगा वैसे होगा, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। महिला विकास का जो आवाज़ हो रहा है वो कुछ अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। अभी जो पवन सिंह और ज्योति सिंह का बारे में चल रहा था, तो ज्योति सिंह को और पवन सिंह को मिलाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास किए लोग, लेकिन वो सब कुछ नहीं हुआ। क्रेडिट पूरा ज्योति सिंह दूसरे किसी को, बबीता नाम के कोई लेडीज से देवास न्यूज़ का काम करती है, उनको क्रेडिट दे दी, क्योंकि उनका का नाम, उनका बताने का इरादा सब पवन सिंह को एक्सेप्ट होना पड़ा। लेकिन मीना मानवी जी का जो बताया हुआ चीज़ बहुत कुछ हट के हो रहा है। इससे लग रहा है कि महिला विकास मंच शायद सक्सेसफुल काम नहीं कर रहे हैं लोग। वो लोग अपना पावर का फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं लोग। उन लोगों को बस अपना नाम कमाना है सोशल मीडिया पर। हम देखें तो हमको नहीं लगा कि ये लोग विवेक पटेल का सपोर्ट किए हैं लोग। इतना उनको पता है, वो भी एक लेडीज से कोई रिलेशनशिप में रहता है तभी जाकर छाती पर छाती छूटता है, और शादी नहीं किया था तो उनके पास बनावटी फोटो इतना कैसे आ जाता। आज उनके पास कोई प्रूफ नहीं है तो उनसे प्रूफ मांगा जा रहा है। अगर मुंह से बोला हुआ बोली का कोई रिकॉर्ड करके रख लेता तब प्रूफ होता क्या। आज शिल्पी राज जिस चीज़ का प्रूफ मांग रही है उसको खुद मालूम है, लेकिन हाँ आज विवेक पटेल अकेला है और विवेक पटेल गरीब है, इसलिए उनके पास प्रूफ नहीं है। और पचास व्यक्ति के सामने विवेक पटेल तो डर ही जाएगा, लेकिन एक दिन याद रखिएगा विवेक पटेल तुम्हारे से वो बदला जरूर लेगा। जिस चीज़ से तुम आगे बढ़ी हो उस दिन तुम इतना नीचे गिर जाओगी। एक बात बीच में याद आ गया, शिल्पी राज बोली कि मेरा शादी होगा तो लोग मैं बुलाऊंगी नहीं। तुम्हारा जिस समय विवेक पटेल से रिलेशनशिप था तो उस समय तुम्हारा हैसियत ही नहीं था कि तुम दूसरे को बुला कर अपने घर खिला सको। आज तुम्हारा हैसियत हो गया है, तुमको इतना घमंड हो गया है तो तुम बोल रही हो। तुमको हम बता देते हैं, अगर इतना ही इंसानियत है तो तुम विजय चौहान को अपना भैया कहती हो, भैया कहती हो, तुम विजय चौहान से शादी मत करना। दूध का दूध पानी के पानी पता चल जाएगा कौन किसको धोखा दिया है, कौन किसको बर्बाद किया है। अगर शिल्पी राज अपने माँ का दूध पी होगी, अगर क्या बोले, इतना गंदा वर्ड तो हम यूज नहीं कर सकते, लेकिन हाँ शिल्पी राज अगर तुम अपनी माँ का दूध पी होगी, तुम्हारी माँ का कसम, तुम अगर अपने विजय चौहान को भैया बोली हो तो विजय चौहान से कभी शादी मत करना। बस देखते हैं तुम्हारा इतिहास कितना बड़ा बनता है, तुम कितने लोगों को बोलती हो अपने बियाह शादी में दावत देंगे, देखेंगे तुम्हारे दावत में कितने लोग जाएंगे और देखेंगे ये चीज़ भी कि किससे तुम्हारा शादी होता है। जिससे तुम भैया बोलती हो, जिसको तुम सोया बनाओगी और बोलोगी बाद में कि हम तो एक ही हैं, तुम्हारे बारे में तो सब लोग जानते हैं। बस तुम इतना याद रखना कि तुम विवेक पटेल को धोखा दी है, आज वो डर रहा है और आज कमज़ोर है, उसके पास कुछ नहीं है और अकेला है, इस कारण से उसको तुम लोग दबा रही हो। लेकिन महिला विकास मंच प्रूफ मांग रही है, प्रूफ क्या थे गला काट के अपना दिखा देगा, हाथ का खून, हाथ काट कर दिखा देगा, तब जाकर लोगों को विश्वास होगा। लोग अंधविश्वास को लोग आजकल ज़्यादा विश्वास कर रहे हैं, ठीक है। इससे बड़ा क्या चीज़ का प्रूफ देता विवेक, जितना बड़ा बड़ा फोटो दिया और वो फोटो को आज लोग बोल रहे हैं कि सिंदूर एक बनावटी है, आम बात है। तो छाती पर सुत जाना ये सब आम बात है कि ना, रिलेशनशिप में रहना आम बात है। पटेल फिल्म्स का जो ऑनर था, स्टूडियो मालिक था, वो सब बोल रहा था वो सब झूठ है, सब झूठ है। बहुत बढ़िया है, भोजपुरी इंडस्ट्री में ऐसा होता रहता है। शिल्पी जैसे कितने लड़की आई है गई है, बहुत सारे लोग हुआ है। हाँ, शिल्पी राज का एक बात आप लोग बता देते हैं, शिल्पी राज को जिस चीज़ का घमंड है वो घमंड बहुत जल्द टूट जाएगा। बस आप लोग इंतजार कीजिए, उस घमंड को टूटने के बाद ही उसका औकात पता चलेगा।